हेलो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करने वाली हूँ खास रक्षाबंधन के लिए स्पेशल से ड्राई फ्रूट के लड्डू, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी तो होते ही हैं, साथ में हेल्दी भी होते हैं, क्योंकि हम इन्हें बिना शक्कर के बनाते हैं और बहुत ही कम घी में बन जाते हैं ये। तो इस रक्षाबंधन कुछ हेल्दी और टेस्टी ट्राई करते हैं। तो बिना देर किए हुए फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं मज़ेदार सी रेसिपी। ड्राई फ्रूट के लड्डू बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए होंगे ये kajur. यहाँ पे मैंने ना ये सीडलेस kajur यूज़ किए हैं, हम सीड वाले भी ले सकते हैं। उनके बीजे इस तरह से निकाल लेना है और इन्हें साफ अच्छे से कर लेना है। अगर कोई इम्प्योरिटी हो तो वो हमें यहाँ पे निकाल देनी है। उसके बाद हमें इन्हें ग्राइंड कर लेने हैं। बस एक ही बार, दो बार इन्हें पल्स मोड पर चलाना है, ये अच्छे से ग्राइंड हो जाएंगे। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से ये एक बार में ही ऐसे ग्राइंड हो जाएंगे। ये बहुत ज़्यादा इनका मतलब पतला सा कुछ भी या महीन सा नहीं होगा, ये इस तरह से ही हमें सिर्फ सॉफ्ट कर लेने हैं। और चाहिए होंगे हमें यहाँ पे Cashew, काजू। यहाँ पे मैंने इनको इस तरह से कट लिया है, बहुत ज़्यादा बारीक बारीक नहीं करने हैं। उसके बाद चाहिए किशमिश, डेसिकेटेड कोकोनट चाहिए हमें बाजार वाला, घर के लच्छे भी यूज़ कर सकते हैं, उसको घस लीजिए नारियल को, वो वाला भी कर सकते हैं। Pumpkin seeds चाहिए, Almonds चाहिए, मखाने चाहिए हमें यहाँ पे, Popi seeds चाहिए और Melon seeds चाहिए। और भी अगर कोई आपको ड्राई फ्रूट ऐड करना है तो वो कर सकते हैं, या इनमें से कुछ स्किप भी कर सकते हैं। अब इन सब चीज़ों को हम फटाफट से तल लेते हैं, मतलब इनको घी में हम सेक लेते हैं। तो यहाँ मैंने एक पैन रखा है, हमें बहुत थोड़े ही घी का यूज़ करना है, तो मैं यहाँ पे सिर्फ एक ही चम्मच घी डाल रही हूँ यहाँ पे। उसके बाद इसे अच्छे से हमें पिघला लेना है और एक एक करके सारी मेवा को सेक लेना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे मखाने सेक रही हूँ। मखाने हमें तब तक सेकना है जब तक कि ये अच्छे से कड़क ना हो जाए, क्रिस्पी ना हो जाए। जब इन्हें हम हाथ से ऐसे क्रश करें तो ये अच्छे से क्रश हो जाए, तब तक हमें इन्हें करना है। मतलब इन्हें दो से तीन मिनट लगेंगे। मीडियम हाई फ्लेम पर इनको हमें अच्छे से सेक लेना है। तो मखाने हमारे सेक कर रेडी हो गए हैं, इन्हें निकाल लेते हैं। इसी तरह से सारी मेवा एक एक चम्मच घी में हमें सेक लेनी है। तो मैंने यहाँ सारी मेवा सेक ली है। लास्ट में ये Popi seeds बचे थे, इन्हें भी हमें घी में अच्छे से सेक लेना है। इसके बाद हमें लास्ट में यहाँ पे Coconut powder सेकना है। उसको सेकने के लिए हमें ना तो घी का यूज़ करना है, ना ही किसी चीज़ का यूज़ करना है, क्योंकि Coconut powder का तेल रिलीज होता है जब हम उसे सेकते हैं। तो बस इसे हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेना है एक से दो मिनट के लिए, ताकि लड्डुओं में इनका कच्चापन ना आए। और जब हम इन्हें कच्चा डाल देते हैं तो लड्डू थोड़े जल्दी खराब हो जाएंगे। अगर हम इन्हें इस तरह से सेक कर डालेंगे तो लड्डू हमारे लॉन्ग टाइम तक चलेंगे। तो यहाँ पे Coconut powder भी हमारा बढ़िया सा सेक गया है। अब सबसे लास्ट में हमें यहाँ पे सेकने हैं kajur. तो kajur सेकने के लिए भी हमें यहाँ पे एक चम्मच घी चाहिए। Kajur सेकने के लिए बहुत ज़्यादा घी का यूज़ हमें नहीं करना है। घी अच्छे से मेल्ट हो जाए उसमें हमें kajur को डाल देना है। Kajur को ना हमें बिल्कुल लो फ्लेम पर सात से आठ मिनट के लिए सेकना है। Kajur को सेकने में थोड़ा टाइम लगेगा, थोड़े पेशेंस रखने होंगे हमें। और ना इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर सेकना है, वरना kajur नीचे से जलना स्टार्ट हो जाएगा और वो पैन में चिपकने लगेगा।
इस तरह से इसे सेकने में थोड़ी प्रॉब्लम आती है, ये देखिए। तो इस तरह के स्पैचुला से हमें इसको ऐसे दबा दबा कर अच्छे से सेक लेना है पूरे सात से आठ मिनट के लिए, जब तक कि ये घी रिलीज ना कर दे। जैसे जैसे खजूर सिकता जाएगा उसका कलर चेंज होता जाएगा, थोड़ा ये डार्क कलर का होता जाएगा और इसमें इस तरह से घी रिलीज होंगे। और ये देखिए बिल्कुल ये थोड़ा अलग-अलग सा होता जाएगा। ये देखिए अब इतना नहीं चिपक रहा है, ये बिल्कुल पैन में भी नहीं चिपक रहा है। इसी तरह से बिल्कुल ऐसे ही सेक लेना है हमें जब तक कि बिल्कुल अच्छे से घी पूरा रिलीज ना कर दे और इसका कलर पूरी तरह से चेंज ना हो जाए। तो यहाँ पर पूरे आठ मिनट हो गए हैं, खजूर अच्छे से सिक गया है। ये देखिए बिल्कुल एक पेस्ट टाइप का बन गया है ये और इसका कलर भी एकदम बढ़िया सा हो गया है। अब इसको हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। इसे हमें पूरी तरह से ठंडा नहीं करना है, बस इतना ही ठंडा करना है हमें कि हम इसको टच कर पाएं अपने हाथों से और ladoo बांध पाएं। बहुत ज़्यादा ठंडा कर देंगे तो ये बहुत हार्ड हो जाएगा, इसलिए बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, हल्का सा ही ठंडा करना है। तो इसे दस पंद्रह मिनट के लिए चाहे तो पंखे की हवा में रख दीजिए या नॉर्मल ऐसे ही आधे घंटे के लिए छोड़ दीजिए, ये ठंडा हो जाएगा। फिर उसके बाद हम इसे ladoo बांधेंगे। तो मैं यहाँ पे इसे इस तरह से पूरा पैन छुटाकर अच्छे से इसे ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। मिलते हैं दस पंद्रह मिनट बाद। तो यहाँ पे हमारा जो खजूर है वो बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया है। ये देखिए अब ये मतलब इतना गर्म नहीं है कि मैं इसे टच ना कर पाऊँ, मैं इसे छू पा रही हूँ। हमें इसे इतना ही रखना है, मतलब वार्म रखना है। अब इसको हम सारी मेवा में अपने मिला लेते हैं। यहाँ पे पहले सारी मेवा अच्छे से मिक्स कर लेना है हमको। अब इसके बाद मैं इसमें खजूर मिलाकर खजूर को अच्छे से मिक्स कर लूंगी। इसे हमें हाथ से ही मिक्स करना है, चम्मच से अच्छे से मिक्स नहीं होगा। तो देखिए इस तरह से बिल्कुल मसल मसल के जैसे हम आटा मारते हैं ना, आटा लगाते हैं, उसी तरह से हमें इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से ये थोड़ा स्टिकी होता है पर आराम से हो जाएगा। बस इस तरह से इसे मिक्स कर लेना है। थोड़ा सा हमें हाथों पे घी लगा लेना है ताकि ये बहुत ज्यादा चिपके ना। ये देखिए अच्छे से ये मिल गया है। थोड़ा सा हाथों पे मैं घी लगा लेती हूँ। अब आपको ladoo बांध कर दिखाती हूँ। बहुत ही इजीली इसके ladoo बन जाते हैं। ये देखिए जिस भी शेप के आपको ladoo बनाना है उस शेप के बना सकते हैं। मैं नॉर्मल शेप जो होता है उस शेप के ladoo यहाँ बना रही हूँ। बिल्कुल इस तरह से लेना है थोड़ा सा और हाथों से ऐसे दबा दबा कर ये हो जाते हैं अच्छे से। अगर इनमें खजूर कम रह जाता है तो ड्राई फ्रूट के कारण ये थोड़ा मुश्किल लगता है इनको बांधना, पर अगर खजूर थोड़ा अच्छा डाला है हमने यहाँ पे तो ये देखिए बिल्कुल आराम से ये बन गए हैं और कितना बढ़िया हमारा ladoo बना है। ये देखिए एकदम गोल गोल लग रहा है ना, कितना बढ़िया और टेस्टी, बहुत ज्यादा हेल्दी है और खाने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगता है। इसी तरह से सारे ladoo बनाकर फटाफट से तैयार कर लेते हैं।
तो तो ये देखिए यहाँ पे सारे ladoo बनकर तैयार हो गए हैं। लग रहे हैं ना कितने बढ़िया और कितना आसान था इनको बनाना, बहुत ही कम समय में, मुश्किल से आधा घंटा भी नहीं लगा होगा इनको बनाने में। और ये देखिए कितने सॉफ्ट हैं, कितने टेम्पटिंग लग रहे हैं, देखकर ही मुंह में पानी आ गया है। और मैंने इसको ना इस तरह के बटर पेपर में रख दिया है जिनमें ladoo आते हैं ना बाजार में मिलते हैं, तो ये बिल्कुल बाजार जैसे लग रहा है। देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं ना। तो इस रक्षाबंधन आप भी अपने भाई को टेस्टी और हेल्दी ladoo खिलाइए। और अगर मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब भी कर लें। Bye bye, thank you.